हिंदू धर्म में मां लक्ष्मी को धन की देवी कहा जाता है। मान्यता है कि जहां पर माता लक्ष्मी का वास होता है वहां कभी भी धन धान्य की कमी नहीं होती। जीवन में हमेशा सुख शांति बनी रहती है। धर्मशास्त्रों के अनुसार जिन लोगों के घर में माता लक्ष्मी की प्रतिमा या मूर्ति होती है और नियमित रूप से उनकी पूजा आराधना की जाती है, ऐसे लोगों की यश और कीर्ति चारों दिशाओं में फैली रहती है। यही वजह है कि हर कोई माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने में लगा रहता है। माता लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए माता लक्ष्मी की पूजा पाठ और दिन रात मेहनत करता है। माता लक्ष्मी की कृपा से मनुष्य को धन, वैभव और सुख संप्रदाय की प्राप्ति होती है। माता लक्ष्मी के आठ अलग-अलग रूप हैं जिन्हें Ashta Lakshmi कहा गया है। Ashta Lakshmi की आराधना करने से मनुष्य की सभी समस्याओं का नाश होता है और यह समृद्धि, धन, यश, ऐश्वर्य व संपदा प्राप्त कराती है। धर्म ग्रंथों में एवं पुराणों में मां लक्ष्मी के आठ स्वरूपों का वर्णन है। ये आठ स्वरूप बेहद ही दिव्य और अलौकिक है। माता लक्ष्मी के नाम आदि लक्ष्मी, धन लक्ष्मी, धान्य लक्ष्मी, गज लक्ष्मी, संतान लक्ष्मी, वीर लक्ष्मी, विजय लक्ष्मी, विद्या लक्ष्मी है। चलिए अब विस्तार से जानते हैं Ashta Lakshmi के बारे में। Ashta Lakshmi क्या-क्या कृपा करती हैं और माता अष्टलक्ष्मियों का कैसा स्वरूप है। आदि लक्ष्मी। श्रीमद् भागवत पुराण में आदि लक्ष्मी को माता लक्ष्मी का पहला स्वरूप कहा गया है। इन्हें मूल लक्ष्मी या मां लक्ष्मी के नाम से भी जाना जाता है। मान्यता है कि आदि लक्ष्मी मां ने ही सृष्टि की उत्पत्ति की तथा भगवान विष्णु के साथ जगत का संचालन किया। आदि लक्ष्मी की साधना से भक्त को जीवन का सर्वोच्च लक्ष्य मोक्ष की प्राप्ति होती है। धन लक्ष्मी। माता धन लक्ष्मी के दूसरे स्वरूप को धन लक्ष्मी कहा जाता है। इनके एक हाथ में धन से भरा कलश है तथा दूसरे हाथ में कमल का फूल है। धन लक्ष्मी की पूजा करने से आर्थिक परेशानियां दूर हो जाती हैं तथा कर्ज से मुक्ति मिलती है। पुराणों के अनुसार माता लक्ष्मी ने ये स्वरूप भगवान विष्णु को कुबेर के कर्ज से मुक्ति दिलाने के लिए लिया था। धान्य लक्ष्मी। धान्य लक्ष्मी माँ का तीसरा स्वरूप है। ये संसार में धान्य यानी अन्न या अनाज के रूप में वास करती हैं। धान्य लक्ष्मी को माँ अन्नपूर्णा का भी स्वरूप माना जाता है। इनको प्रसन्न करने के लिए कभी भी अनाज या खाने का अनादर नहीं करना चाहिए। गज लक्ष्मी। गजलक्ष्मी हाथी के ऊपर कमल के आसन पर विराजमान है। माँ गजलक्ष्मी को कृषि और उर्वरा की देवी के रूप में पूजा जाता है। इनकी आराधना से संतान की प्राप्ति होती है। राजा और समृद्धि प्रदान करने के कारण इन्हें राजलक्ष्मी भी कहा जाता है।
संतान lakshmi. संतान lakshmi को स्कंद माता के रूप में भी जाना जाता है। इनके चार हाथ हैं तथा अपनी गोद में कुमार स्कंद को बाल रूप में लेकर बैठी हुई हैं। माना जाता है कि संतान lakshmi भक्तों की रक्षा अपनी संतान के रूप में करती है। वीर lakshmi. मां लक्ष्मी का ये रूप भक्तों को वीरता, औज और साहस प्रदान करता है। वीर lakshmi मां युद्ध में विजय दिलाती हैं। अपने हाथों में तलवार और ढाल जैसे अस्त्र शस्त्र धारण करी हुई वीर lakshmi मां की कृपा हमेशा भक्तों पर बनी रहती है। जय lakshmi. माता जय lakshmi के स्वरूप को जय lakshmi या विजय lakshmi के नाम से भी जाना जाता है। माँ के इस रूप की साधना से भक्तों के जीवन के हर क्षेत्र में जय विजय की प्राप्ति होती है। जय lakshmi माँ यश, कीर्ति तथा सम्मान प्रदान कराती हैं। विद्या lakshmi. माँ के ashta lakshmi स्वरूप का आठवां रूप विद्या lakshmi है। ये ज्ञान, कला तथा कौशल प्रदान कराती हैं। इनका रूप ब्रह्मचारिणी देवी के जैसा है। इनकी साधना से शिक्षा के क्षेत्र में सफलता प्राप्त होती है।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल Jeevanjali को सब्सक्राइब करें।